हेलो जय हिंद दोस्तों, कैसे हो? आज लेकर आए हूँ relation bharti एंड स्पोर्ट्स भर्ती के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट GK और जीएस एमसीक्यू 22 क्वेश्चन। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन सभी आपका एग्जाम में पहले पूछा गया, जो पिछले ईयर में पूछा गया वही क्वेश्चन आज लेकर आया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, हैदराबाद में जो आरटी सेंटर है ये ट्रेडमैन का और आपका जीडी ट्रेडमैन का, सभी के लिए ये क्वेश्चन आज रखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे 15 क्वेश्चन है और भी आपका रिलेटेड जो पेपर है उसके अंदर से उठाकर ये 22 क्वेश्चन लेकर आए हूँ। तो दोस्तों आप शुरू से लेकर लास्ट तक बहुत ही अच्छा तरह देख लीजिए, और जो स्टूडेंट हमारा चैनल में नया हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। तो दो दोस्तों देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, 10 September के लिए ये क्वेश्चन। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, which of the following is a virus agent. देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु के कारण है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों वायरस के कारण से कौन सा रोग होता है, यही बात हो रहा है। तो दोस्तों चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, रेबिस को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। और ये आपका पागल कुत्ते के काटने के कारण होता है रेबिस। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who was the first defence minister of India. देख लीजिए भारत का पहले रक्षा मंत्री कौन थे, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन बी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, बलदेव सिंह होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, हु इन्वेंटेड टीवी. देख लीजिए टेलीविजन का खोज किसने किया था, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों ए बी सी डी के अंदर हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, जॉन लोगी ब्राइट को चुना, जे एल ब्राइट को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है question, which is the largest desert in the world. देख लीजिए विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, बता दो। जो रेगिस्तान है वो कौन सा है बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन ABCD के अंदर ऑप्शन ए को चुना, सहारा डिजर्ट को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, फाइव नंबर क्वेश्चन है, which planet is called earth twin sister. देख लीजिए कौन सा ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा बहन कहा जाता है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन क्या होगा, देखता हूँ कौन कौन बच्चे दे पाता है। तो दोस्तों बिल्कुल हमारा स्टूडेंट तो ऑप्शन सी को ही चुनेगा, ऑप्शन सी वेनस आपका शुक्र ग्रह होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Who is known as lady with the lamp. देख लीजिए लेडी विद द लैम्प किसको कहा जाता है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, फ्लोरेंस नाइटिंगेल को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले जिस स्टूडेंट का 10 September को एग्जाम है और relation bharti का एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, तो दोस्तों आपका एग्जाम क्लियर करने का एक ही तरीका है। वो तरीका आप पिछले 5 या 6 ईयर का क्वेश्चन पढ़ो, जो क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर में पूछा गया, जो आपका आरटी सेंटर, आपका दंग रेजिमेंट सेंटर, आपका जितने भी सेंटर है, शिलोंग रेजिमेंट, असम रेजिमेंट सेंटर, जितने भी सेंटर है, जाट रेजिमेंट, राजपूत रेजिमेंट, जितने भी सेंटर है वो सभी सेंटर में जितने भी क्वेश्चन पूछा गया पिछले 7 ईयर का आपका तकरीबन 1500 प्लस क्वेश्चन हो जाएगा। हमारा पास वो question paper है, आप चाहे तो खरीद सकते हो ओनली 99 रुपया पेमेंट करके। तो दोस्तों हमारा जो स्टूडेंट लेना चाहते हो वो पीडीएफ जरूर हमारा इसी नंबर पे कॉल करके ले लीजिए, call time Available है। अभी जो बंदा ले लिया वो तोड़ मोड़ के खा लीजिए, और जो स्टूडेंट अभी तक नहीं लिया और सोच रहा हो लेंगे क्या नहीं लेंगे, बच्चों अभी लेकर अच्छा तरह पढ़ाई करो, वही same to same question repeat हो जाता है आपका एग्जाम में। इसीलिए आप 1500 प्लस क्वेश्चन पढ़ लिया तो आपका एग्जाम 100% क्लियर हो जाएगा। इसीलिए इसी नंबर पे अभी कॉल कीजिए, पीडीएफ एक बार दिखा देता हूँ किस तरह देखो पीडीएफ। तो दोस्तों देखो इस तरह आपका जितने भी सेंटर भर्ती हुआ वो question paper हमारा पास है, क्योंकि स्टूडेंट दोबारा ही आता है जब एग्जाम दे रहा है बच्चों, उसके साथ पूछताछ करने से वो क्वेश्चन भेज देता है और एक क्वेश्चन हमारा पास आ जाता है। तो दोस्तों अमगढ़ देखो सेंटर आपका जो है दानापुर का शायद है ये। देखो इस तरह जितने भी क्वेश्चन पूछा गया, देखो किस तरह क्वेश्चन पूछा गया। हाँ, ये क्वेश्चन जो पूछा गया ये सभी क्वेश्चन हमारा टाइपिंग करके पीडीएफ में कन्वर्ट कर दिया गया, क्योंकि ये पीडीएफ भेजूँ तो कुछ भी दिखाई भी नहीं देगा और प्रिंट आउट भी नहीं होगा, इसलिए वो मेन पीडीएफ देंगे आपको। तो दोस्तों वहाँ पे जितने भी क्वेश्चन पूछा गया सभी क्वेश्चन इसके अंदर है। तो दोस्तों देखो, हाँ ये आपका ऑल इंडिया का मिलेगा, बहुत ही अच्छा बात है। ये relation bharti का मिलेगा एंड स्पोर्ट्स भर्ती का भी है ये, और हिंदी इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में मिलेगा, हिंदी इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में मिलेगा। जीके मैथ रीजनिंग सभी मिलेगा। 1400 प्लस क्वेश्चन होगा ओनली 99 रुपया में। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए, आपका एग्जाम 100% क्लियर हो जाएगा। जितने भी क्वेश्चन पूछा गया था सभी क्वेश्चन मिलेगा, 1500 प्लस क्वेश्चन हो जाएगा। तो दोस्तों जरूर अभी कॉल कीजिए और ले लीजिए। तो दोस्तों अभी कॉल कीजिए और ले लीजिए इसी नंबर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कोई फ्रॉड कोई धोखाबाजी नहीं होगा। Who is the capital of Bihar? देख लीजिए बिहार का राजधानी का नाम क्या है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों बिहार का जो राजधानी का नाम है वो है Patna. Option A is the right answer. इतने आसान क्वेश्चन आपका एग्जाम में आता है, पटना होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, 8 नंबर क्वेश्चन है, sorry, who was the their female justice of the Supreme Court in India, who are the, sorry, Bharat में सर्वोच्च न्यायालय की आपका तीन महिला जो न्यायाधीश थे वो कौन थे बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। आपका थ्री नहीं है, आपका पहले होगा, फास्ट होगा। सॉरी थोड़ा दिक्कत हो रहा है ये क्वेश्चन सॉल्व करने का। आपका फास्ट जो सुप्रीम कोर्ट का महिला न्यायाधीश थे वो कौन थे बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, इसका राइट आंसर बता दो। ये थ्री नहीं होगा, तीन नहीं होगा। ओके, तो देखकर ये क्वेश्चन थोड़ा सा अजीब लग रहा है, कोई बात नहीं, ये ओरिजिनल पेपर से ही उठाकर थोड़ा मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, फतेमा बीबी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका सुप्रीम कोर्ट का जो पहले महिला न्यायाधीश थे वो थे फतेमा बीबी, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर, ये लिख लीजिए। ओके, क्या लिखोगे, was the first chief justice, women chief justice of Supreme Court. Okay okay, next question देख लीजिए। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट लोकेटेड, देख लीजिए वन अनुसंधान संस्था कहाँ पर स्थित है बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों ए बी सी डी के अंदर हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, देहरादून को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में कितना बार रिपीट हुआ हम मुंह में नहीं बता सकता हूँ, आप जरूर कॉल करके पीडीएफ ले लीजिए और अच्छा तरह वो ओरिजिनल क्वेश्चन पढ़ लीजिए, आपका दिखाई देगा कितने बार रिपीट हुआ ये क्वेश्चन। तो दोस्तों भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है बता दो, चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, पंद्रह जनवरी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कान्हा नेशनल पार्क लोकेटेड, देख लीजिए कान्हा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, कहाँ पे स्थित है बता दो, एबीसीडी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इस चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन एबीसीडी के अंदर ऑप्शन डी को चुना, आपका मध्य प्रदेश को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपका मध्य प्रदेश में स्थित है, एमपी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, बुलंद दरवाजा ऑफ फाउंडर वाज, देख लीजिए बुलंद दरवाजा किसने बनाया था बता दो। और आपका एक क्वेश्चन आता है जो सुंदरबन नेशनल पार्क है वो कौन से स्टेट में आता है, ये भी आपका पिछले जो एग्जाम हो गया है ना नवंबर के टाइम में, नहीं नवंबर नहीं है आपका कुछ दिन पहले ही हुआ, अप्रैल महीने के टाइम में, हाँ तो वहाँ पे पूछा गया था आपका सुंदरबन नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है, वो वेस्ट बंगाल में स्थित है, ये भी जानकारी रख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के आंसर बता दीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर होगा राइट आंसर, अकबर ने बनाया था बुलंद दरवाजा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Ahmedabad city bank of which river. देख लीजिए अहमदाबाद कौन से नदी के तट पर स्थित है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों अहमदाबाद जो शहर है वो आपका स्थित है साबरमती नदी के तट पर। ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, साबरमती को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, was the chairman of ISRO at present. देख लीजिए वर्तमान में इसरो का चेयरमैन कौन है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है, उसका प्रेजेंट चेयरमैन कौन है, बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, आपका एस स्वामीनाथन को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, which part of body does pneumonia affect. देख लीजिए निमोनिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन डी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, लंग्स फेफड़ा होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, was the founder of All India Harijan Federation. तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका 100% ओरिजिनल question paper से ही उठाया गया। तो दोस्तों देखो आपका कोई कोई बच्चे बताएगा ये इधर उधर से उठाकर दे रहा है, बट इधर उधर नहीं है, सभी ओरिजिनल क्वेश्चन है। देखो अच्छा तरह। तो दोस्तों देखो ये आपका जाट रेजिमेंट सेंटर का है, आपका ऑल सेंटर ही मिल जाता। देखो यहाँ पे आपका 108 JRB, okay, इस तरह आपका जो ओरिजिनल क्वेश्चन है इस तरह लिखा होता है, बट ये आपका प्रिंट आउट सॉरी आपका बाहर से वाटर मार्क लगाएगा तो कुछ भी समझ नहीं आएगा ये ओरिजिनल है कि नहीं, बट ये ओरिजिनल है। देखो आपका ओरिजिनल है, ये आपका इस तरह आपका है ना, हाँ ये सभी ओरिजिनल है, कोई बात नहीं, आपका ओरिजिनल क्वेश्चन ही दे रहा हूँ डेली के डेली, कोई बात नहीं। और आप खरीदना चाहते हो तो यही क्वेश्चन ही मिलेगा जो आपका ओरिजिनल पेपर में पूछा गया। ओके, तो दोस्तों जरूर कॉल करके ले लीजिए, अभी कॉल कीजिए और ले लीजिए, सभी ओरिजिनल क्वेश्चन है, ऐसे मत सोचो ये ओरिजिनल नहीं है, सभी 100% ओरिजिनल है ये। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बता दो, was the founder of All India Harijan Federation. हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, अखिल भारत का आपका हरिजन महासंघ का स्थापना किसने की थी, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, एबीसीडी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो student option ABCD के अंदर ऑप्शन डी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी जी होगा right answer. Okay next question देख लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नोट कर सकते हो क्वेश्चन को। What is the combined stem of Ganga and Brahmaputra called. देख लीजिए गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को कहलाता है, बता दो। भारत से आपका गंगा आ रहा है और आपका असम से, भारत के अंदर से ही इधर से आपका नॉर्थ ईस्ट से आपका ब्रह्मपुत्र आ रहा है। तो इस स्थान को क्या कहा जाता है बता दो, चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इस स्थान को कहा जाता है मेघना, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, हु डिस्कवर्ड अमेरिका। देख लीजिए अमेरिका की खोज किसने की थी बता दो, चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन बी को चुना, आपका कोलंबियस को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Was the first governor general of Bengal. देख लीजिए बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे बता दो, चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, वारेन हेस्टिंग को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Where did the East India Company opened its first factory in India. देख लीजिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना पहले कारखाना कहाँ खोले थे बता दो, चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों बिल्कुल हमारा स्टूडेंट तो 100 में 100% ही इसका राइट आंसर ऑप्शन ए को चुन रहा है, तो सूरत होगा राइट आंसर। सबसे पहले आपका सूरत में उसका पहला फैक्ट्री खुली थी ईस्ट इंडिया कंपनी ने। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, What is the minimum age of governor in India. देख लीजिए भारत में राज्यपाल का न्यूनतम आयु क्या है बता दो, चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन आपका सी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फाइव ईयर होगा राइट आंसर। ऑप्शन क्या होगा, थर्टी फाइव ईयर होगा सही answer, option C is the right answer. Next question देख लीजिए, हाँ तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Was the first chief election commissioner of India. देख लीजिए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपका लिए एग्जाम के लिए। भारत का प्रथम मुख्य चुनाव आयोग कौन थे बता दो, चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, सुकुमार सेन को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा right answer. Okay Sukumar Sen होगा राइट आंसर। तो दोस्तों 22 क्वेश्चन के अंदर कितना क्वेश्चन आया जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। और जो स्टूडेंट हमारा चैनल में नया हो और अभी तक हमारा पीडीएफ नहीं खरीदा तो जरूर ले लीजिए, उसी पीडीएफ के अंदर 100% सभी ओरिजिनल क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन पढ़ लिया तो आपका एग्जाम 100% क्लियर और आपका ये भी जानकारी मिल जाएगा किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है और टॉपिक्स वाइज सभी क्वेश्चन है। तो दोस्तों 1500 प्लस क्वेश्चन है, जरूर अभी कॉल कीजिए और ले लीजिए, कोई फ्रॉड कोई धोखाबाजी नहीं होगा। और आप पहले भी पीडीएफ ले सकते हो, लेकिन पहले ओपन नहीं होगा, पासवर्ड मांगेगा, पेमेंट के बाद ही पासवर्ड चला जाएगा। तो दोस्तों जरूर अभी कॉल करके ले लीजिए, इसी नंबर पर कॉल कीजिए और ले लीजिए। थैंक यू, जय हिंद।